इस कैसे हैं आप दोस्तों? जवान तो गया, अब रह गया Dunky Vs Salaar. जी हाँ दोस्तों, किसको कितने स्क्रीन मिलने वाले हैं उस पे बात करेंगे हम। क्या लगता है आपको क्या होने वाला है? जी हाँ दोस्तों, शुरू करने से पहले अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो यार, क्योंकि मैं आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। और कुछ लोग हेटर समझते हैं ना, तो वो मैं हूँ नहीं, वो मेरी वीडियो सही से देखा करो तब आपको पता लगेगा। तो बात करें हम shah rukh khan वर्सेस prabhas, ठीक है। ये कोई कुछ भी नहीं बनता यार, बस मतलब बस ये करना वो करना, ये अच्छी बात नहीं, ठीक है। हम बात करेंगे सिर्फ एकदम जो हमारा मकसद है, क्या है क्या नहीं, कितने स्क्रीन किसको मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, ठीक है। तो आज जो मूवी के जो अनाउंसमेंट हुआ है होमबाले फिल्म्स, ठीक है, उन्होंने कर दिया कि हम बाईस तारीख को आ रहे हैं। सब जो डिस्ट्रीब्यूटर के पास ईमेल पहुंच गया है और मैंने भी बोला है आपको वीडियो में सब कुछ बता दिया पहले आपको, ठीक है। फिर भी मैं तो आपको क्या लगता है, मेन पे आए हम, तो क्या लगता है आपको हिंदी में कितने स्क्रीन मिल जाएंगे salaar मूवी को? कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। तो बात करें कि जो डिस्ट्रीब्यूटर हैं dunki के, वो कौन होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जिसने ही जिस मूवी जिसने पहले जवान मूवी डिस्ट्रीब्यूट की थी, वही इसको मूवी को लेके आ रहे हैं और वही डिस्ट्रीब्यूट करेंगे हिंदी बेल्ट में, ठीक है। सब जगह ही वही करेंगे। तो उन्होंने भरोसा दिलाया है, जी हाँ दोस्तों, उन्होंने भरोसा दिलाया है कि ये जो मैं बोल रहा हूँ ना, दिलाया है, तो इसमें भी कोई बात है, ठीक है, ऐसे नहीं बोल देता मैं। उन्होंने भरोसा दिलाया है कि मैं सबसे ज़्यादा स्क्रीन दिलाऊंगा। तो इसीलिए जो मेकर्स हैं salaar के, salaar के जो मेकर्स हैं ना, जल्दी जल्दी से, आपने देखा नहीं ईमेल डाल दिया था सबके जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर हैं कि भाई हम आ रहे हैं इस तारीख को। हिंदी बेल्ट के जितने डिस्ट्रीब्यूटर हैं उन्होंने सब सबसे पहले ईमेल डाला था कि भाई हम आ रहे हैं। तो जो जो हम dunki के जो डिस्ट्रीब्यूटर हैं उन्होंने भरोसा दिलाया है कि भाई हम तुमको बहुत ज़बरदस्त शो दिलाने वाले हैं हिंदी बेल्ट के अंदर। तो ये बात पक्का है कि इसको, जी हाँ दोस्तों, dunki को चार हज़ार प्लस स्क्रीन मिलने वाले हैं पक्का। अब इस, क्योंकि आपको पता है ऐसे स्क्रीन तो नहीं मिलेंगे किसी को, क्योंकि दो मूवी हैं और दो मूवी के पीछे जब ये दोनों मूवी चलती होंगी ना, जब ये दोनों मूवी आएंगी बाईस तारीख को, तो उससे पहले भी मूवी चलती होंगी, जैसे कि एनिमल्स चलती होगी उस वक्त जब आएगी तो, ठीक है। तो स्क्रीन तो ऐसा तो नहीं कि एकदम से निकाल के फेंक दें और एकदम से आपको शो दे दें, ऐसा नहीं होने वाला है। तो सब कैलकु कैलकुलेशन करके जो जो रिज़ल्ट निकल के आ रहा है वो ये आ रहा है कि कहीं ना कहीं dunki को 4000 प्लस स्क्रीन मिल सकते हैं और वहीं जी हाँ दोस्तों salaar को उसको संतुष्ट करना पड़ेगा, संतुष्ट करना पड़ेगा 1800 प्लस 2000 के बीच में। जी हाँ दोस्तों, ये तो कंफर्म है कि 4000 स्क्रीन तो मिलने वाले हैं dunki को, ठीक है। और बात करें हम ओवरसीज़ की, तो ओवरसीज़ में भाई जो salaar मूवी है वो तो बवाल काटने वाली है। जी हाँ दोस्तों, वो सबसे ज़्यादा जो लोकेशन है वही रिलीज़ होगी। और अभी तक तो वही एस आर के बोला नहीं है कि भाई मैं कितने, कितनी लोकेशन पे आऊँगा कितनी नहीं आऊँगा, मगर हाँ यार ये तो है कि बंदा जब आएगा ना, जब कुछ करेगा, जब अनाउंसमेंट करेगा तो कुछ अलग ही होगा। तो ये तो अभी से चालू हो गया है कि salaar का कि भाई वो बहुत बड़ी अभी से तैयारी उसने शुरू कर दी, ठीक है। मगर अभी एस आर के और जो राजकुमार हिरानी है वो उनका अभी आना बाकी है, उनका अभी जो, अ, अनाउंसमेंट आएगा ना तब पता चलेगा। अभी तो ट्रेलर भी नहीं आया है, ठीक है, तो उसके बाद ही पता चलेगा क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है। मगर हिंदी में इसको यही होने वाला है जो बात खुल चुकी है सब में, जो डिस्ट्रीब्यूटर है ना उनको भी मालूम पड़ गया है। अभी एक कुछ एक खबर निकल के आ रही है सामने, अ, कि जो रेड चिल्ली है वो अनिल थडानी के पास गए हैं उनसे कुछ बात करने के लिए, कुछ ऐसे ही कुछ बात ये, क्योंकि जो अनिल थडानी है वो ए ए डबल ए फिल्म्स के जो डिस्ट्रीब्यूटर हैं, जो मालिक वही हैं अनिल थडानी, ठीक है। तो वही, अ, salaar को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं इधर नॉर्थ में, ठीक है। ए ए मतलब डबल ए वाले, ठीक है। और पैन इंडिया ये जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, पैन मुरगुर उनका नाम है, जो जवान मूवी को जिसने, अ, डिस्ट्रीब्यूट किया था ना, वही, अ, dunki को करेंगे। तो इससे ये पता चल रहा है कि अनिल थडानी है ना, अनिल थडानी के पास क्यों गए भाई, अ, रेड चिल्ली के मेकर्स। तो बात ये समझ में आ रही है कि जो एनिमल्स फिल्म आ रही है ना रणबीर कपूर की एनिमल, वही डिस्ट्रीब्यूटर कर रहे हैं जो अनिल थडानी, वही मूवी उसको भी डिस्ट्रीब्यूट वही कर रहे हैं। तो बात ये बात ऐसे घूमी, रेड चिल्ली को ये समझ में आ गया होगा क्योंकि वो सोच रहे हैं कि कहीं अनिल थडानी ने अगर ये कह दिया कि भाई हमारी एनिमल्स तभी मिलेगी आपको जब आप हमारी salaar लगाओगे, कहीं ऐसा कुछ ना चल जाए, नहीं तो फिर तो बहुत मुश्किल हो जाएगा रेड चिल्ली को। तो यही है कि ये तो कुछ अफवाह है मैं जो बता रहा हूँ, मगर जो आर्टिकल आया है उसकी बेस पे बता रहा हूँ मैं। एक मैंने आर्टि-, आर्टिकल पढ़ा था तो वही यही बता रहा है कि ये ऐसा ऐसा है, रेड चिल्ली गया था अनिल थडानी मेकर्स के पास, वही जो है ना डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं कि salaar मूवी को, ठीक है। तो उसकी वजह से गए थे कि भाई कहीं ये शर्त ना रखें डिस्ट्रीब्यूटर के बीच में कि हमारी एनिमल्स मूवी आ रही है, अगर उसको लोगे तभी हम आपको salaar मूवी देखने के लिए देंगे, ठीक है। तो कुछ ये अफवाह ऐसी चल रही है, मगर अभी कोई कंफर्म नहीं है कि ये रेड चिल्ली गया है कि नहीं गया है, ठीक है। तो बस यही था कि भाई रेड चिल्ली है इसके जो dunki के, ठीक है, करता धरता। और बाकी आपने देखा है धमाल तो मचा रखा था कि जवान में भी, और फिर इसमें भी ऐसा ही होने वाला है। तो ये है कि salaar भी भाई कम नहीं है, कुछ भी कोई कहे कम नहीं है वो भी, ठीक है। तो भाई यही था, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। अगर मेरा अपडेट आपको अच्छा लगा यार, कुछ अच्छा लगता है तो प्लीज़ यार कमेंट करा करो, और अच्छे वाले कमेंट करा करो जिससे मुस्कुराहट आए, ऐसा नहीं कि यार यार आ, आ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।